नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। चक्रवाती तूफान tauktae के बाद आज बारी तूफान यास की थी। लिहाजा उड़ीसा और पश्चिम बंगाल के तट से टकराने के बाद निचले हिस्से में इसने काफ़ी कहर ढाया। उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में 130 से 145 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाओं के साथ समुद्री तटों से टकराने के बाद भीषण चक्रवाती तूफान अब कहते हैं कि कमज़ोर पड़ गया है, लेकिन निचले हिस्से में वो काफ़ी पानी भर गया है। उड़ीसा के भद्रक जिले में धामरा के उत्तर और बहनागा ब्लॉक के नज़दीक बालासोर से 50 किलोमीटर दूर तट पर सुबह लगभग 9 बजे ये टकराया और डेढ़ बजे तक इसके पहुँचने की प्रक्रिया पूरी हुई। इसके बाद इसका असर बिहार और झारखंड तक भी देखने को मिला। वहाँ भी बारिश शुरू हो गई है, मौसम बदल गया है। लेकिन वहाँ पे यास के पहुँचने से पहले ही Jehanabad में एक ऐसी घटना हुई जिसे देख करके यकीन नहीं होता कि वास्तव में ऐसा कैसे हुआ। जी हाँ, एक तीन मंजिला मकान ताश के पत्ते की तरह भरभरा करके गिर गया। देखिए वीडियो। जैसा कि आपने वीडियो में देखा किस तरीके से ये मकान धीरे धीरे झुकता है, उसके बाद अचानक सड़क पे गिर जाता है। उसके पास जस्ट कुछ सेकंड पहले एक ट्रक वहाँ से गुजरा होता है। आ, उस समय बिजली के पोल और तार के नीचे कोई नहीं था और नहीं मकान के आसपास कोई दिख रहा है, अदरवाइज बड़ा हादसा हो सकता था। जो खबरें मिल रही है उसके मुताबिक मकान के ग्राउंड फ्लोर पे कपड़े की दुकान थी। सबसे पहले उसमें ज़ोर से आवाज़ हुई, चूँकि यास के आने की दस्तक देने की खबर आ चुकी थी, इसलिए लोग पहले से अलर्ट थे। और जैसे ही जोर की आवाज़ हुई वहाँ से निकल करके लोग भागे। मकान में कोई नहीं बचा, सभी बाहर निकल लिए थे। और इसी बीच धीरे धीरे झुकता गया मकान और फिर अचानक गिर गया। तो जो खबर मिल रही है उस खबर के मुताबिक किसी की इसमें जान नहीं गई है, बड़ा हादसा टल गया है। लेकिन देख करके यकीन नहीं हो रहा है कि आखिरकार यह मकान कैसे गिरा, क्या इसकी बनावट में कोई टेक्निकल खामी थी या और कोई वजह, अब ये तो जांच के बाद ही पता चलेगा। तो आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar। Thank you.